computer का परिचय, introducan to computer. चलिए आज समझते हैं कंप्यूटर के बारे में। कंप्यूटर एक स्वचालित तथा निर्देशों के अनुसार कार्य करने वाला इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, जो डेटा को ग्रहण करता है तथा सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार किसी परिणाम के लिए डेटा को प्रोसेस, संग्रहित अथवा प्रदर्शित करता है। सही भाषा में समझे तो कंप्यूटर वो है जो वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो इसे हम ऑर्डर देते हैं और वह कार्य करता है, यानी डेटा का प्रोसेस कर हमें सही आंसर अथवा प्रदर्शित करता है स्क्रीन पर। जैसे फ़ोन हो गया, फ़ोन में हम ऑर्डर देते हैं, अर्थात किसी को कॉल करना हो तो हम कॉल वाले बटन का टिप करते हैं और उसे कॉल लगता है, अथी करता है, मतलब वो हो गया कंप्यूटर। कंप्यूटर लैपटॉप भी है, लैपटॉप में कोई कार्य करते हैं मतलब ऑर्डर देते हैं तो वो प्रदर्शित करता है, मतलब ये सारे हो गया कंप्यूटर। कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कंप्यूट शब्द से हुआ है। लैटिन भाषा जिसका अर्थ होता है गणना करना, मतलब कंप्यूटर का कंप्यूट का अर्थ ही होता है गणना करना। चलिए कंप्यूटर के बारे में आगे समझते हैं। स्क्रीन पर दिख रहे हैं कंप्यूटर, स्क्रीन पर दिख रहे हैं ये कंप्यूटर, जैसे कंप्यूटर का सिस्टम आप सामने देख रहे हैं, ये ये स्कैनर है। इसके अलावा आपको अब ये मॉनिटर हो गया, ये सीपीयू, ये प्रिंटर, माउस, कीबोर्ड, ये सारे मिलकर कंप्यूटर बनता है जिसे डेस्कटॉप कंप्यूटर कहते हैं। चलिए अब समझते हैं कंप्यूटर का full form. Full form computer का फुल फॉर्म। कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी के आठ अक्षरों से मिलकर बना है जिसका अर्थ अधिक व्यापक बना देता है। कंप्यूटर का फुल फॉर्म मतलब सी से कॉमनली, ओ से ऑपरेट, एम से मशीन, पी से पार्टिकुलर, you से यूज फॉर, टी से टेक्निकल, ई से एजुकेशन एंड और आर से रिसर्च। यानी कंप्यूटर का फुल फॉर्म जिसका अर्थ होता है वह कॉमन ऑपरेटिंग मशीन जिसका यूज टेक्निकल, रिसर्च और एजुकेशन में होता है। मतलब कंप्यूटर का एक तरह से कंप्यूटर का अर्थ ये भी हो गया कि मतलब ऐसा मशीन जिसका यूज टेक्निकल एजुकेशन और रिसर्च में होता है, मतलब कंप्यूटर कहलाता है। तो आप समझ गए, और हम जो पढ़ा रहे हैं उसे नोट भी करते जाइएगा। चलिए आगे हम पढ़ते हैं।
अतः कंप्यूटर का तात्पर्य एक ऐसे यंत्र से है जिसका उपयोग गणना, यांत्रिक गणना, प्रक्रिया, यांत्रिक अनुसंधान, शोध आदि कार्यों में किया जाता है। कंप्यूटर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संयोजक है जो डेटा को सूचना में बदलता है। इसका अर्थ है कंप्यूटर का विभिन्न रूप में करते हैं, जैसे गणना करना हो, यांत्रिक की या अनुसंधान मतलब खोज, रिसर्च, इस सब में किया जाता है। या हार्डवेयर मतलब जिसे हम छू सकते हैं वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर जो प्रोग्राम उसमें होता है, इसका संयोजन है। डेटा को सूचना में बदलता है, कंप्यूटर डेटा को सूचना में बदलता है। कंप्यूटर के कार्य पद्धति, अब नेक्स्ट आती है कंप्यूटर का कार्य, function of a computer system. Computer का कार्य पद्धति, कंप्यूटर के द्वारा निम्न चार कार्य दिए गए हैं। कंप्यूटर के चार कार्य होता है। एक में है इनपुट। इनपुट कंप्यूटर में डेटा सूचना को भेजना इनपुट कहा जाता है। यह सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट के डेटा को निर्देश भेजता है। कंप्यूटर का पहला काम है कंप्यूटर डेटा को भेजना, जिसे इनपुट कहा जाता है। आप समझ गए इनपुट किसे कहते हैं, अर्थात जो हमारे इंफॉर्मेशन भेजा जाता है सीपीयू में, सीपीयू में। और दूसरा है processing. Processing central processing unit के निर्देशों को एग्जीक्यूट करता है, अर्थात जो हम डेटा या सूचना सीपीयू में भेजते हैं उसे प्रोसेसिंग में एग्जीक्यूट होता है। तीसरा है आउटपुट। आउटपुट वह उपयोगकर्ताओं को संसाधित डेटा उपलब्ध कराता है, अर्थात जो हम डेटा सीपीयू में भेजे वहाँ प्रोसेस होकर हमें वह डेटा वापस फिर दिखाता है, मतलब यथी करता है, जिसे आउटपुट कहते हैं। चौथा है स्टोरेज, यह डेटा और प्रोग्राम को अस्थायी रूप से स्टोर करता है, अर्थात जो हम इंफॉर्मेशन उसमें डालते हैं वह सेव करके रखता है, मतलब स्टोर करके रखता है। तो समझ गए, तो कंप्यूटर का कार्य पद्धति हम समझ गए। अब चलते हैं कंप्यूटर की विशेषता, फीचर ऑफ कंप्यूटर। फीचर मतलब कंप्यूटर की विशेषताएं। कंप्यूटर की मुख्य विशेषता निम्न प्रकार है। कंप्यूटर की विशेषताएं निम्न प्रकार है। एक में है गति यानी स्पीड। कंप्यूटर का यह विशेषता है स्पीड। कंप्यूटर एक सेकंड में लाखों गणनाएँ कर सकता है। वर्तमान समय में कंप्यूटर नैनो सेकंड मतलब नैनो सेकेंड में भी गणना करना, मतलब सबसे अधिक तेज में कंप्यूटर का कार्य होता है गणना करना है, स्पीड सबसे ज़्यादा। दूसरा है त्रुटि रहित कार्य, मतलब एक्यूरेसी। कंप्यूटर कठिन से कठिन प्रश्न का बिना त्रुटि त्रुटि मतलब एरर के परिणाम निकाल देता है। जैसे कंप्यूटर में कोई गड़बड़ होता है तो एरर लिखता है, वही है कंप्यूटर के कार्य, मतलब बिना कोई त्रुटि एरर के वह अधिक से अधिक परिणाम निकाल देता है। गणना के दौरान अगर कोई त्रुटि पाई जाती है तो यह प्रोग्राम डेटा मानवीय गलतियों के कारण होता है। अर्थात अगर कोई कार्य हम दिया और वह कर न पाता है तो वह हमारी गलती से होता है, मतलब वो बिना त्रुटि रहित कार्य करता है। तीसरा है भंडारण क्षमता, मतलब स्टोरेज कैपेसिटी। कंप्यूटर अपनी मेमोरी में सूचनाओं का विशाल भंडार संचित कर सकता है। इसे अर्थात आंकड़ों एवं प्रोग्रामों का भंडार की क्षमता होती है। मतलब अगर हम इंसान अगर किसी बात को याद रखें तो अधिक दिन तक नहीं याद रहेगा, मतलब कोई डेटा को याद हम नहीं रख पाते अधिक समय तक, पर कंप्यूटर ऐसा है अगर एक बार सेव हो गया तो हम कभी भी उसे निकाल कर देख सकते हैं। मतलब इसका स्टोरेज कैपेसिटी काफ़ी हाई होता है और बिना डिलीट हुए नहीं होता।